This is an IndiPodcaster production.
अब और कुछ नहीं हो सकता। मर्द ने मुड़ते हुए पछतावे के लहजे से कहा,
मैं वो भी न कर पाती।
किसी को मारना हमारे दौर का एक आसान काम है। मर्द की बात में कड़वाहट थी। आप सुन रहे हैं Kahani Jaani Anjaani पियूष अग्रवाल के साथ। चलिए आज की कहानी का सफर शुरू करते हैं। ओ हेलो जी, अजी आप हमें कुछ कहते क्यों नहीं? अरे लिखना भी कितना कम कर दिया है। अपनी पसंदीदा कहानियों का कई समय से नाम भी नहीं लिखा। जी ये सब सवाल आप सब सुनने वालों के लिए है और हमारी तरफ से एक उल्हाना भी। अरे अरे बुरा मत मानिए, अब आपका और हमारा साथ ही ऐसा है तो थोड़ी बहुत शिकायत तो हम भी आपसे कर ही सकते हैं ना। तो बस हमारी शिकायत पर गौर कीजिए और झटपट हमें लिख भेजिए अपने संदेश hello at the rate Piyush Agarwal dot com पर। और जो हमें लिख रहे हैं उन सब का भी बहुत बहुत धन्यवाद। आप हमें जल्दी लिखें ऐसा मुमकिन करने के लिए मेरे पास है एक बड़ी खबर। आप सुन रहे हैं Kahani Jaani Anjaani, जो कि है Hubhopper best story telling podcast of 2022। जी हां, हम जीत गए हैं वो अवार्ड जिसके लिए आपने वोट डाला और साथ में जिसे जूरी ने भी सबसे ज्यादा पसंद किया। हमें ये अवार्ड जिताने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और ऐसा सिर्फ आप सभी के कारण हो पाया है। इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहिए, बने रहिए और ये खुशी अपने दोस्तों, अपने परिवार वालों के साथ भी बांटे, क्योंकि ये जो जीत है ये सिर्फ मेरी नहीं, ये हम सब की जीत है। जानते हैं दोस्तों, हमारी आज की कहानी का नाम क्या है? जो अभी हमने आपसे किया, जी उलहना। यह एक translated story है जिसका अनुवाद किया है देवी नागरानी ने और जिसे लिखा है हेनरी ग्राहम ग्रीन ने। ग्राहम ग्रीन 20वीं शताब्दी के प्रमुख अंग्रेजी लेखक, पत्रकार, कहानीकार और उपन्यासकार थे। उनको अपने जीवन काल में ही व्यापक लोकप्रियता और साहित्यिक प्रशंसा मिली। उन्होंने 25 से अधिक उपन्यास लिखे। इनके बारे में और जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट पीयूष अग्रवाल डॉट कॉम पर जाएं। एक और बात, आज की कहानी में आप मेरी आवाज के साथ साथ एक और आवाज भी सुनेंगे। कहानी सुनाने हमारे साथ जुड़ रही हैं पूजा अनिल जी, जो उदयपुर से हैं लेकिन आजकल स्पेन में रहती हैं। रेडियो प्लेबैक इंडिया से जुड़ी हुई हैं और इन्हें कविताओं और कहानियों का बहुत शौक है।
आशा है आपको आज की हमारी ये अलग पेशकश पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी का सफ़र और जानते हैं कि ज़िंदगी में उलझ चुके कुछ करीबी रिश्ते कैसे शिकायत रखते हैं एक दूसरे से। Ullahana, Henry Graham Greene. वे दोनों बगीचे की बेंच पर सटकर देर तक बैठे रहे, चुपचाप। वह गर्मियों की शुरुआत का बहुत ही उपयुक्त दिन था। आसमान में एकाध सफ़ेद बादल बिखरे हुए थे, पर मुमकिन था कि बादल बिखर जाएँ और आसमान साफ़ नीला दिखने में आए। दोनों अधेड़ उम्र के थे, पर दोनों में से किसी एक को भी बीती हुई जवानी को बनाए रखने की चाह न थी। वैसे वह मर्द अपनी रेशमी मूछों के कारण ज़्यादा सुकुमार नज़र आ रहा था, जैसा वह खुद को समझता था, और औरत भी आईने वाले अपने अक्स से ज़्यादा प्यारी दिखाई दे रही थी।
गंभीरता दोनों में थी और यही दोनों में समानता थी। उनके बीच बहुत कम फासला रहा, जिससे लगा जैसे वे अरसे से शादीशुदा हों और लंबे समय के साथ के सबब उनकी सूरतें भी आपस में मिलने लगी थीं। दोनों कभी-कभी अपनी घड़ी देखते, क्योंकि दोनों के पास यह एकाकी पल थोड़े वक्त के लिए था।
मर्द बदन में छरहरा और लंबा था, नक्श आकर्षक, चेहरा सादा पर सौंदर्य से भरपूर। पास में बैठी औरत पहली नज़र में देखने भर से अत्यंत खूबसूरती, लुभावनी व तराशी टांगों वाली किसी कलाकृत औरत की तस्वीर की तरह लग रही थी। उसके चेहरे से आभास होता था जैसे उसके लिए वह गर्मी का एक उदास दिन हो, पर फिर भी वह घड़ी का कहा मानकर उठने को तैयार थी।
वे शायद एक दूसरे से बात ही न करते, अगर उनके करीब से दो शरारती लड़के न गुजरते। उनमें से एक के कंधे पर रेडियो लटका हुआ था और वे अपने ही ख्यालों में गुम होकर कबूतरों को उड़ा रहे थे, सता रहे थे और मार रहे थे। एक कबूतर को शायद ज़्यादा मार लग गई, जिसके कारण वह फड़फड़ाकर नीचे आ गिरा और उन दोनों के सामने तड़पने लगा। वे लड़के उन कबूतरों को तड़पता हुआ छोड़कर आगे की ओर बढ़ गए।
मर्द उठा, अपनी छतरी को चाबुक के समान पकड़ा। बदमाश!
बेचारा कबूतर। कबूतर की एक टांग जख्मी हो गई थी। उसने ज़मीन पर पलटने की कोशिश की, उछलकर छलांग मारने की कोशिश की, पर उड़ने में फिर भी नाकामयाब रहा।
आप एक क्षण के लिए दूसरी ओर देखिए। मर्द ने कहते हुए छतरी एक तरफ़ रखी, कबूतर को उठा लिया और तेज़ी से उसकी गर्दन सहलाने लगा।
यह एक ढंग है जो पक्षी पालने वालों के लिए ज़रूरी है। फिर उसने यहाँ वहाँ नज़रें घुमाकर एक कचरे का डब्बा ढूंढा और धीरज से उस कबूतर को उसमें डाल दिया। अब और कुछ नहीं हो सकता। मर्द ने मुड़ते हुए पछतावे के लहजे से कहा,
मैं वो भी न कर पाती।
किसी को मारना हमारे दौर का एक आसान काम है। मर्द की बात में कड़वाहट थी।
अब जब वह वापस बेंच पर आकर बैठा तो उनके बीच में पहले सा फासला न था। वे अब मौसम के बारे में छोटी छोटी बातें कर पा रहे थे, जैसे पिछले हफ़्ते कंपकंपाती सर्दी पड़ी थी, उसके पहले वाले हफ़्ते।
औरत का अंग्रेज़ी लहजा उसे बेहद पसंद आया और खुद फ्रेंच में ठीक से बात न कर पाने के लिए उससे माफ़ी मांगी। उस औरत ने उसे बताया कि वह अंग्रेज़ी कहाँ और किस स्कूल में पढ़ी थी। वह समुद्र किनारे वाला शहर।
समुद्र हमेशा मुझे धूसर लगता है।
फिर दोनों बहुत देर खामोशी में तन्हा तन्हा बैठे रहे। बीते हुए समय के बारे में सोचते हुए औरत ने उससे पूछा
क्या तुम कभी फौज में थे?
नहीं, जब लड़ाई लगी तब मैं चालीस बरस का था। एक बार सर्जरी मिशन पर हिंदुस्तान गया था। मुझे हिंदुस्तान बहुत अच्छा लगा।
और बताते हुए मर्द की आँखों में याद की चमक आ गई। वह औरत को लखनऊ और आगरे की बातें बताने लगा। पुरानी दिल्ली के बारे में अपनी राय बताते हुए कहा
मुझे सिर्फ़ पुरानी दिल्ली पसंद नहीं आई, क्योंकि वह किसी अंग्रेज़ ने बनाई थी। उसे देखते हुए मुझे वॉशिंगटन का ख्याल आता रहा।
अच्छा आपको वॉशिंगटन पसंद नहीं?
सच कहूँ, मुझे अपने मुल्क में मज़ा नहीं आता। मुझे प्राचीन चीज़ें अच्छी लगती हैं, जैसे अब फ्रांस लगता है। मेरे दादा ब्रिटिश परिषद के नाइस।
तब वह बिल्कुल नया शहर था।
हाँ, पर अब वह कुछ पुराना हो गया है। हम अमेरिका के निवासी जो कुछ भी हासिल करते हैं, उस सौंदर्य के कारण बूढ़े नहीं होते।
आपने शादी की है या नहीं?
मर्द थोड़ा हिचकिचाया, फिर कहा हाँ।
और उसने छाते को स्वाभाविक ढंग से पकड़ लिया, जैसे उस वक्त उसे किसी सहारे की ज़रूरत थी। मुझे यह बात पूछनी नहीं चाहिए थी।
क्यों नहीं? और आपने? मर्द ने औरत को कुछ राहत बख्शने के लिए उससे पूछा। हालाँकि उसके हाथ में शादी की अंगूठी साफ़ दिखाई दे रही थी।
हम्म हाँ।
अब मर्द को लगा कि उसे अपना नाम न बताना असामान्य होगा, इसलिए कहा मेरा नाम ग्रीव्स हेनरी है, हेनरी सी ग्रीव्स।
मेरा नाम हेनरी क्लेयर, हेनरी।
आज की दोपहरी बड़ी सुहानी थी।
पर सूरज डूबने से थोड़ी ठंड बढ़ गई है। मर्द का छाता बहुत आकर्षक था। औरत ने उसके सुनहरे किनारे की तारीफ़ की और फिर उसे वह जख्मी कबूतर याद आया।
यह आपकी बहुत ही साहसी कोशिश थी, पर मुश्किल थी। मैं नहीं कर सकती थी, मैं बुज़दिल हूँ।
हम कहीं ना कहीं ज़रूर बुजदिल हैं।
पर आप नहीं हैं।
मैं भी
मर्द के मन में कुछ कहने की तत्परता थी, पर औरत ने जैसे उसके कोट के कॉलर को पकड़ा हो और कह रही हो, कहीं से गीला रंग लग गया है आपके कोट पर।
हाँ आज मेरे घर की सीढ़ियों पर रंग लग रहा था।
यहाँ आपका घर भी है?
घर नहीं, चौथी मंजिल पर एक छोटा फ्लैट।
लिफ्ट होगी?
नहीं, वह एक पुरानी इमारत है।
औरत ने जैसे मर्द की एक अनजान ज़िंदगी की दरार में से झाँक लिया हो। जवाब में उसे अपने बारे में भी कुछ कहना था, ज़्यादा नहीं, थोड़ा कुछ ही सही, इसलिए कहा, मेरा अपार्टमेंट अभागा होने की हद तक नया है। दरवाज़ा बिजली पर खुलता है बिना हाथ लगाए, हवाई अड्डे के दरवाज़ों की तरह।
फिर छोटी छोटी बातें होती रही। वह कहाँ से पनीर खरीदती है, वह चीज़ें कहाँ से खरीदता है?
ठंड बढ़ती जा रही है, अब चलना चाहिए।
आप यहाँ इस पार्क में अक्सर आती हैं।
पहली बार आई हूँ।
कितना अजीब संयोग है। मैं भी यहाँ पहली बार आया हूँ, जबकि मैं यहाँ से बहुत करीब रहता हूँ।
अच्छा, और मैं यहाँ से बहुत दूर।
कुदरत के राज भी गोपनीय होते हैं। दोनों बेंच पर से उठे, मर्द ने हिचकिचाते हुए कहा आपको वक्त ना होगा, नहीं तो रात का खाना अगर हम साथ खाते।
एक पल के लिए औरत जैसे अंग्रेज़ी बात करना भूल गई। फ्रेंच में कहा, आपकी पत्नी?
वह खाना किसी और जगह खाएगी, पर आपका पति?
वह ग्यारह बजे के पहले घर नहीं आएगा।
कुछ मिनटों की दूरी पर एक होटल था। औरत को कोई खास भूख न थी, पर खाने की लंबी सूची पढ़कर वक्त गुजारते वह उसके और करीब होती गई। खाना सामने आया तो दोनों के मुँह से निकला। मैंने ऐसा नहीं सोचा था।
मैंने ऐसा नहीं सोचा था।
कभी कैसे कुछ हो जाता है।
अपने दादा के बारे में कुछ बताएँ।
मैंने उन्हें लंबे अरसे तक नहीं देखा था।
आपके पिता अमेरिका क्यों गए थे?
शायद अभियान के लिए, शायद वही ख्वाहिश मुझे यूरोप ले आई है। पर मेरे पिता के समय अमेरिका में सिर्फ़ कोका कोला न थी।
आपने यहाँ यूरोप में शादी की होगी।
नहीं, मैं अपनी पत्नी को अमेरिका से अपने साथ ले आया हूँ। बेचारी
बेचारी,
वह कोका कोला नहीं भूल पाती।
पर वह तो यहाँ भी मिलती है। औरत ने जानबूझकर उपयुक्त जवाब दिया।
सर, वाइन वेटर आया। मर्द ने पूछा um, कौन सी वाइन?
मुझे ज़्यादा जानकारी नहीं, कोई भी।
हाँ मेरा ख्याल था सब फ्रेंच।
यह चुनाव मेरे पति किया करते थे।
अचानक जैसे दोनों के बीच में सोफा पर कोई आकर बैठा हो, मर्द।
समय शांत हो गया, जैसे दो परछाइयाँ वहीं जम गई होती, अगर कुछ और बतियाने की हिम्मत न करती।
आपके बच्चे हैं?
नहीं, आपके?
नहीं।
आपको इस कारण कोई कमी महसूस होती है?
मेरे ख्याल में कोई ना कोई कमी हर किसी में कहीं ना कहीं रह जाती है।
खैर, आज मैं बहुत खुश हूँ जो इस पार्क में हम मिले।
मैं भी बहुत खुश हूँ।
उसके बाद का मौन मूक रहा। दोनों परछाइयाँ वहाँ से उठकर चली गई, उन्हें अकेला छोड़कर।
एक बार फल की प्लेट में उनकी उंगलियाँ एक दूजे को छू गईं। उनके समस्त सवाल जैसे समाप्त हो गए। उन्होंने एक दूसरे को इतना समझ लिया जितना किसी और को न समझा हो।
यह एहसास खुशगवार मंजिल की तरह था, समझ और पहचान से परे।
शर्त बंधी हुई दौड़ जैसे पीछे रह गई और अब जैसे वक्त और मौत दोनों दुश्मन रह गए थे।
कॉफ़ी आई, बढ़ती उम्र की पीड़ा की तरह, और उसके बाद ब्रांडी का घूट ज़रूरी था उदासी को गले से नीचे उतारने के लिए। यह सब कुछ ऐसा था जैसे उड़ते परिंदे कुछ ही घंटों में उम्र के फासले लांग आए हों।
मर्द ने बिल भर दिया और दोनों बाहर आए। यह वक्त मौत की पीड़ा के समान था और उसे सहन कर पाने के लिए दोनों नाजुक और कमज़ोर थे।
मैं आपको आपके घर छोड़कर आता हूँ।
नहीं, इतनी दूर कैसे चलोगे?
किसी होटल की खुली छत पर एक और ड्रिंक लें।
अब ड्रिंक हमें उससे ज़्यादा क्या देगा? यह शाम अपने आप में मुकम्मल है। तुम सचमुच एक कोमल रूह हो। यह वाक्यांश उसके मुँह से फ्रेंच में निकला था, जिसमें उसने तुम शब्द को अपनाइयत और उल्फत के साथ उच्चारा था।
पर अपने आप को दिलासा देने के लिए उसने सोचा कि मर्द को फ्रेंच अच्छी तरह समझ में नहीं आती। शायद इसलिए उसने ध्यान न दिया हो। उन दोनों ने न एक दूसरे का पता पूछा, न टेलीफोन नंबर। दोनों समझ गए थे।
उनकी ज़िंदगी में वह पल बहुत देर से आया था, बिल्कुल आखिर में।
मर्द ने टैक्सी बुलाकर उसमें औरत को बिठाया और खुद आहिस्ता आहिस्ता अपने घर की ओर चलने लगा। जवानी में कुछ बुजदिली होती है, वही बड़ी उम्र में बुद्धिमानी बन जाती है, पर उसी बुद्धिमानी के हाथों भी इंसान अफसोस का किरदार बन सकता है।
हेनरी क्लेयर जब अपने घर स्वचालित दरवाज़ा लांघ कर अंदर गई तो उसे हमेशा की तरह हवाई अड्डे की बात याद आई।
छह मंजिल पर उसका अपार्टमेंट था। दरवाजे के ऊपर लाल और पीले रंग की एक निराकार पेंटिंग थी, जो उसे अजनबी जैसी लगी। वह सीधे अपने कमरे में चली गई और दीवार के परले छोर से अपने पति को सुन सकती थी। वह सोच रही थी, आज पति के पास कौन सी लड़की है, टोनी या दूसरी कोई? उसने दूसरे दरवाजे पर निराकार पेंटिंग बनाई थी और टोनी, जो एक बैलेट डांसर थी, उसने कहा था कि ड्राइंग रूम में रखी चित्रकला की मॉडल वह खुद थी। वह सोने के लिए कपड़े बदलने लगी। पास वाले कमरे से आती आवाज़ें जाल बुनती रहीं, पर आज वाली बेंच का मंजर उसकी आँखों के सामने आ गया। वह दबे पांव कदम उठाती रही, आगे रखती रही। उसके आने की आहट उसके पति के कानों में पड़ती तो उसके पति की तलब तेज हो जाती थी। दीवार के इस पार उसका वजूद हमेशा उसकी ख्वाहिश के लिए ज़रूरी होता था। आवाज़ आई, प्यारे प्यारे। आवाज़ बिखरी हुई थी। यह नाम उसके लिए नया था। उसने मेज़ की ओर हाथ बढ़ाया, कानों से उतारी बालियाँ मेज़ पर रखीं और उसे फल की प्लेट में किसी की उंगलियों का स्पर्श याद आ गया। पास वाले कमरे से हल्की हँसी की आवाज़ आ रही थी। हेनरी ने मोम की गोलियाँ अपने कानों में डाल दी और आँखें मूंद कर सोचने लगी। जिंदगी कुछ और तरह की होती अगर पंद्रह बरस पहले वह आज वाली बेंच पर बैठती और जख्मी कबूतर की पीड़ा से छटपटाते मर्द को देख रही होती।
दो तकियों का सहारा लिए ग्रीव्स की पत्नी कह रही थी, तुम किसी औरत के साथ घूमते रहे हो? एक तकिए से जलती सिगरेट के कारण कई छेद हो गए थे। नहीं, यह तुम्हारा बेकार का ख्याल है। तुमने कहा था कि तुम दस बजे लौट आओगे। अरे फकत बीस मिनट ही तो ज़्यादा हुए हैं। तुम किस बार में? मैं पार्क में बैठा रहा और फिर जाकर खाना खाया। तुम्हें नींद की दवा दूँ? तुम्हारा मतलब है कि मैं सो जाऊँ, मर जाऊँ और तुम मेरे पास ना आओ। मर्द ने ध्यान से पानी में दवा की दो बूंदें डाली। अब वह कुछ भी कहता तो उसकी पत्नी तक बात न पहुँचती। बालों को बांधने के लिए उसकी पत्नी ने लाल रंग की क्लिप्स लगा रखी थी। वह दवा पीने के लिए झुकी तो मर्द को उस पर दया आ गई कि वह अमेरिका से दूर आकर वहाँ के लिए उदास थी। आज अच्छा हुआ जो उसने बिना कुछ कहे दवा पी ली। आज की रात बीती हुई खराब रातों जैसी न थी और वह अपने पलंग के किनारे बैठकर सोचने लगा, कैसे अंदाज से होटल के बाहर उसे तुम कहा था। क्या सोच रहे हो? पत्नी ने अचानक सवाल किया। सोच रहा था ज़िंदगी कुछ और तरह की हो सकती थी।
यह उस मर्द का सबसे बड़ा उल्लाहना था, जो ज़िंदगी के खिलाफ आज पहली बार अभिव्यक्त किया और उसने सुना। तो कैसा लगा आपको आज का एपिसोड? हमें ईमेल करके बताएँ hello at the rate Piyush Agarwal dot com पर। आप जहाँ कहीं भी हमें सुन रहे हैं, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक ज़रूर करें ताकि आप हमारी कोई भी कहानी मिस न कर जाएँ। साथ ही Apple Podcasts और स्पॉटिफाई पर हमें रिव्यू और रेटिंग देना न भूलें। मिलते हैं अगले शुक्रवार एक और कहानी के साथ। Kahani Jaani Anjaani पॉडकास्ट में अपना योगदान देने के लिए जाएँ पियूष अग्रवाल डॉट कॉम पर और सपोर्ट द शो लिंक पर क्लिक करें। यह पॉडकास्ट आपके ही योगदान का नतीजा है। आज के एपिसोड की प्रोड्यूसर हैं Devanshi Batra. आप सुन रहे थे Kahani Jaani Anjaani पियूष अग्रवाल के साथ, जो कि IndiPodcaster की एक पेशकश है। तो हम आपसे मिलते रहेंगे हर शुक्रवार। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए और मुस्कुराते रहिए।